जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। साथियों, आज के सेशन में बहुत ही महत्वपूर्ण बात करेंगे। साथियों, सबसे महत्वपूर्ण चीज है UP HOME GUARD BHARTI 2024। हाल ही में माननीय मुख्यमंत्री ने साथियों यहाँ पर home_guard की बड़ी भर्ती का ऐलान किया है और बहुत जल्द आपको ये बहुत बड़ी भर्ती देखने के मिले मिलेगी। तो को स्टार्टिंग से एंड तक सभी हमारे साथी जरूर देखेंगे। आपको कंप्लीट बात करेंगे home_guard की बड़ी भर्ती में, क्योंकि बहुत लंबे समय के बाद home_guard की भर्ती देखने को मिली है। क्या इसकी योग्यता है, क्या इसकी पे आउट, क्या इसकी सैलरी है, क्या इसकी एलिजिबिलिटी, एक जेड हम आपको बात करेंगे इस भर्ती के बारे में। साथियों home_guard की कंप्लीट तैयारी करने के लिए सभी साथी Super Sky Classes को प्लीज सब्सक्राइब कर लें। बहुत ही अच्छे तरीके से हम यहाँ पर एक एक चीज को क्लियर करेंगे। तो आइए बात करते हैं UP HOME GUARD BHARTI 2024 रिक्वायरमेंट्स। साथियों जो पद हैं तुम्हारे वो कितने हैं, बयालीस हजार पद हैं। ये बहुत बड़ी भर्ती है तुम्हारी, बयालीस हजार पदों पे तुम्हारी ये भर्ती होनी है UP HOME GUARD की। साथ ही साथ नई भर्ती का नोटिस जारी, जो तुम्हारी वैकेंसी, जो तुम्हारी भर्ती कंप्लीट होनी है बयालीस हजार की, उसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। साथ ही साथ दसवीं पास युवाओं के लिए सुनहरा मौका, क्या इसकी एलिजिबिलिटी है, क्या सभी साथी कक्षा दस के pass out candidates home_guard में अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ एज में मिलेगी विशेष छूट। तो इन सब चीजों पे बात करेंगे। तो साथियों आइए हम लोग चलते हैं अपने बेसिक फंडे पे। तो मेरे साथियों जितने भी हमारे साथी यहाँ पर हैं UP HOME GUARD की स्पेशल तैयारी के लिए Super Sky Classes को सब्सक्राइब करें। स्टार्टिंग से एंड तक कंप्लीट तैयारी आप लोगों की करवाई जाएगी। चलिए आगे हम बात करते हैं इन्हीं चीजों को लेते हुए। तो यहाँ पर आइए, यहाँ पर सबसे पहली चीज आपके सामने है। सबसे पहली चीज क्या है यहाँ पर कि UP HOME GUARD BHARTI 2024 ऑनलाइन आवेदन। मेरे साथियों जो तुम्हारे ऑनलाइन आवेदन है, कब से तुम्हारे ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होंगे, तो ऑनलाइन आवेदन को लेके अभी जस्ट हम बात करेंगे। इसके बाद तुम्हारी है योग्यता। योग्यता को लेके बात करें, UP HOME GUARD में तीन श्रेणियों में तुम्हारी भर्ती होगी। कितनी श्रेणियों में? तीन श्रेणियों में तुम्हारी भर्ती होगी, जिसमें जो तुम्हारी फर्स्ट श्रेणी है मेरे साथी, उसमें ट्वेल्थ पास आउट है, ट्वेल्थ पास आउट है। सेकंड श्रेणी में भी तुम्हारा ट्वेल्थ पास आउट है, एंड थर्ड जो श्रेणी की तुम्हारी वैकेंसी है उसमें तुम्हारा टेंथ पास आउट है। और ये किसी भी स्ट्रीम से है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, आप पीसीएम से हैं, जेडबीसी से हैं, आर्ट हैं, कॉमर्स से हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बट कहने का मतलब है कि आप ये twelfth, twelfth and tenth pass out, यानी बेसिक कहने का मतलब है कि टेंथ पास आउट सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। अगली चीज क्या है, उम्र सीमा। देखिए एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर एज लिमिट को लेकर एक विशेष महत्वपूर्ण चीज है कि इसकी जो एज है वो बीस वर्ष से लेके कितनी है तुम्हारी, पचास वर्ष तक। बीस वर्ष से पचास वर्ष तक इसकी उम्र सीमा है। तो जितने भी साथी बीस वर्ष से पचास वर्ष के हैं वो सभी साथी अपना फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ पद कितने हैं, तो पद तुम्हारे बयालीस हजार पद हैं, ये बड़ी चीज है। और एक बात मैं आपको ये बता दूं कि बयालीस हजार में एक साथ भर्ती नहीं होनी है, ये दो बार में तुम्हारी संपन्न होगी। पहली बार में इक्कीस हजार पदों पे होगी, दूसरी बार में भी तुम्हारी इक्कीस हजार पदों पे तुम्हारी भर्ती हो जाएगी। बात को समझ पा रहे हैं? तो इक्कीस इक्कीस हजार पदों पे दो बार तुम्हारी भर्ती, दो श्रेणियों में इसकी भर्ती को संपन्न किया जाएगा, दो सेक्शन में संपन्न किया जाएगा। साथ ही साथ सैलरी की बात करें, पे आउट की बात करें तो साथियों सैलरी देखिए मैं आपको बता दूं, जब ज्वाइनिंग होगी इन ट्रेनिंग के दौरान प्रारंभ में जो सैलरी होगी तो इसका पे आउट पच्चीस हजार से प्रारंभ हो जाएगा। पच्चीस हजार से सैलरी आपकी प्रारंभ हो जाएगी। आज के समय में, वर्तमान समय में पच्चीस हजार वेतन बहुत कम वेतन नहीं है। बात को समझ पा रहे हैं? तो सभी मेरे भाई बहन जितने भी हमारे साथी हैं वो सभी साथी जो है वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, Super Sky Classes को सब्सक्राइब करें। और जैसे ही इसके बात रही ऑनलाइन आवेदन की, इसके ऑनलाइन आवेदन कमिंग सून, बहुत जल्द इसके ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो जाएंगे। तो मेरे साथियों UP HOME GUARD की बेहतरीन तैयारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।